और दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि oppo F11 में आप पैटर्न लॉक कैसे सेट कर सकते हैं या फिर आपका स्क्रीन लॉक आप कैसे सेट कर सकते हैं। स्क्रीन लॉक में आपका कुछ भी हो सकता है, जैसे पैटर्न, पिन, पासवर्ड आप अपने मोबाइल में कैसे सेट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट, फेस एंड पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको इस पे क्लिक कर लेना है और इसके बाद यहाँ पे आपको सेट Lock screen पासवर्ड पे क्लिक करना है और वेट कर लेंगे और इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपसे सिक्स डिजिट का पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जा रहा है, लेकिन अगर आपको सिक्स डिजिट का पासवर्ड नहीं सेट करना है तो यूज़ डिफरेंट पासवर्ड टाइप पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप पैटर्न भी सिलेक्ट कर सकते हैं, फोर डिजिट का पासवर्ड, फोर टू सिक्सटीन डिजिट और अल्फ़ा न्यूमेरिक भी आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पैटर्न पे क्लिक कर लूँगी और यहाँ पे अपनी मर्जी का एक पैटर्न आपको ड्रॉ कर देना है और दोबारा से ड्रॉ करना है। और इसके बाद यहाँ पे आपसे ऐड फिंगरप्रिंट के लिए बोला जा रहा है, लेकिन अगर आपको अभी ऐड नहीं करना है तो इसके लिए आप कैंसिल कर देंगे और इसके बाद यहाँ पे आप बैक कर देंगे। तो आपको मैं यहाँ पे दिखा देती हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका पैटर्न लॉक सक्सेसफुली लग चुका है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे पैटर्न लॉक की सेटिंग कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।